हेलो स्टुडेंट गुड मॉर्निंग अगला लेक्चर आप देखेंगे इसीड बेस और साल्ट में इसीड आपने पढ़ लिया था अभी तक आपने रीट किया था इसीड को अब आप रीट करेंगे बेस को तो बेस के लिए देखें बेस और बिटर एंड शोपी बेस गिब अवे हाड्राक्साइड आएन बेस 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 और प्रोडिसेज बाइ डिजाल्बिंग मेटल आक्साइड इन वाटर तो बेस क्या होते हैं बेस जो है वो स्वाद में करवे होते हैं और क्या होते हैं स्वापी मतलब साबुन की तरह लगते हैं बेस गिब आवे अगर आप NaOH को ले लें और इसको पानी में घो लें तो यह दो भागों में तूटेगा Na plus OH negative पे तूटेगा तो यह नहीं अगर इनको आप किसी भी वाटर में घो लें तो वो क्या होगा कि hydroxide देगा बेस और produces by dissolving metal oxide in water तो और बेस जो है वो metal oxide produce करते हैं बेस जो है क्या करेंगे ? metal oxide produce कर देंगे अगर इनको आप वाटर में घो लेंगे एक्जांपल की तौर पर अगर आप देखें तो बस की लिए एक्जांपल आप बेशिज और सोदियम घर अक्साइड, पोटेसियम घर अक्साइड, कैलसियम हाड अक्साइड, मैगनेशियम हाड अकसाइड, एटिसी, य converted about at vessel equipment, यह क्या हुए डिर स्ट्छेटेंट यह क्या अब बात आती है potassium hydroxide की तो potassium hydroxide की बात करो तो KOH तो यह क्या हो गया potassium hydroxide calcium hydroxide C A O H twice ठीक calcium hydroxide अब आप देखेंगे फिर नेस्ट देखें magnesium hydroxide magnesium hydroxide यानि M G O H twice O H twice यह क्या फार्मुला क्या हुआ magnesium hydroxide ठीक A T C अब these are found in soaps baking soda, washing soda and toothpaste अगर आप देखें तो किस में पाये जाएंगे यह यानि साबुन में baking soda में पाये जाएंगे, washing soda और toothpaste में पाये जाएंगे ठीक है, तो caustic soda की बात अगर आप करें, caustic soda is the chemical name of sodium hydroxide caustic soda का रासाइनिक नाम जो है वो क्या है, sodium hydroxide यानि NaOH chemical formula क्या हुआ इसका, NaOH, caustic soda ठीक, अब अगर caustic potassium potassium hydroxide कॉस्टिक पोटास की बात करें, के ओ एच, caustic potassium potassium hydroxide ठीक, salt lime of the calcium hydroxide, salt lime क्या होते हैं, calcium hydroxide यानि caoh twice, ठीक, यानि इसको आप calcium hydroxide को क्या बोलेंगे, lime, lime water, lime water इसको बोलेंगे, lime water यानि चूने का पानी या lime water, चूने का पानी में क्या होता है, चूने का पानी जो होता है, वो क्या है, lime water ही है, तो calcium hydroxide, the milk of magnesia, content magnesium hydroxide, the milk of magnesia, content magnesium hydroxide, which is an ant acid, ant acid, यानि magnesium hydroxide की बात करें, mg oh twice, magnesium hydroxide, तो इसको इसका नाम क्या है, milk of magnesia, milk of magnesia, फिर से repeat कर लेज़े, mg oh twice, इसका नाम क्या हुआ, milk of magnesia, यानि इसको जब आप market में ढूड़ेंगे, तो milk of magnesia, इसका जो chemical formula है, वो क्या है, mg oh twice है, base neutralize the effect of acid, base क्या है, वो neutralize क्या है, वो दासीनी करण में कामाता है, कि इसके acid के base are also weak and strong, base क्या होते हैं, इसमें भी acid की तरह, जैसे आप लोग देखते आए हैं, कि acid strong और weak होते हैं, वैसे ही base भी strong और weak होते हैं, sodium and potassium hydroxide, sodium and potassium hydroxide, और strong bases, तो sodium और potassium hydroxide जो हैं, वो क्या होते हैं, strong base होते हैं, तो अब आप देखेंगे, information about the some common bases, यह table number 4.2, देखेंगे, तो इसमें देखेंगे, serial number, name of bases, formula and present in, तो sodium किसमें पाया जाएगा, तो sodium hydroxide जो होगा, वो क्या होगा, NaOH होगा, यहनि किसमें पाया जाएगा, शोप में, potassium hydroxide के OH, यहनि किसमें पाया जाएगा, शोप में, ammonium hydroxide, NH4, NH4, OH, यहनि यह किसमें पाया जाएगा, window में, calcium hydroxide, CAOH twice, यह क्या है, lime water में पाया जाएगा, magnesium hydroxide की बात करें, तो mg OH twice, milk of magnesia, यह किसमें पाया जाएगा, milk of magnesia, तो यह table आप सब याद, learn करेंगे, याद कर लेंगे, और indicator, next lecture में आप पढ़ेंगे, thank you. झाल